मनुष्य का मन बहुत ही चंचल होता है इसलिए कभी-कभी कुछ नया कार प्रारंब करने से पूर हमारा मन संशय से घिर जाता है और ऐसे समय में हम प्रयास करने से पीछे हड़ जाते हैं और इन सब का कारण है स्वयम पर अविश्वास द्रण निश्चे की कमी हम जिन्हें उची द्रिष्टी से देखते हैं जिन्हें अपना आदर्श मानते हैं उनके जीवन में गहराई से देखिएगा केवल एक ही अंतर पाएंगे निश्चे का अंतर ही ये निश्चे ही है जो हमारी प्रतिभा को धार देता है हमारे प्रयासों को शक्ती देता है ये निश्चे का अंतर ही तो है कि इसी लिए यदि मार्ग बंध हो जाए तो उसे खोलने का प्रयास करो और यदि मार्ग ना खुला तो भी अपने प्रयासों से नया मार्ग बना लोगे मैं तो पहले से ही इस खेल के विरुद्ध था परंतु तुम अगर नियमों का पालन नहीं करना चाहते तो इस क्रीडा को समाप्त समझो युदिष्ठिर समराठ हैं और आप योवराज हैं कुमार आप दोनों का पद और संपत्ति समान नहीं है इसलिए दाव के मल उस पर खेला जाए जिस पर आपका अधिकार हो सत्त कह रहे हैं मातमा की दोर और मैं इनके कथन का समर्थन करता हूँ परंतु परंतु दुर्योधन अरे इतने महान विद्वान प्रकान पंडित नियम बना रहे हैं तो हमें स्विकार है मामा इन सब को इनी की नियमों में बांदेगा तुमारा मामा आज स्विकार है महामहें हमें आपके सारे नियम स्विकार है परंतु परंतु क्या गंधार राज मुझे भी कुछ नियम चाहिए पहला दियूद क्रिडा कब रोकी जानी है इसका निर्णय तोनों खिलाडी परस पर विमर्से करेंगे और सभा में उपस्तित कोई भी व्यक्ति दियूद को रोकेगा नहीं मुझे शकुनी के इस नियम में कोई आपति दिखाई नहीं देती स्विकार है धन्यवाद महराज और हाँ और एक बाद यहाँ जिस भाती नियम बनाए गए उससे यह सपष्ट प्रतित होता है कि महानुभाव के मन में यह विश्वास पैठा है कि मैं यहाँ कोई छल करूँगा इसलिए मैं चाहता हूं कि जब तक दियूत क्रिडा चलेगी सभास तल को छोड़कर कोई नहीं जा पाएगा कोई भी नहीं तो कहिए समराठ स्विकार है आपको स्विकार है अभी नहीं मेरे नियम अभी समाप नहीं हुए है कंधार राज आदेश कीजी ये महमहीं इस सभा में स्त्रियां रस्तुत नहीं होगी ये कैसा नियम है महमहीं सम्राठ खेल रहे हैं तो सम्रागी का यहां होना अवश्यक है ये सारा मनुरंजन उनी के लिए तो हो रहा है परन्तु मनुरंजन के साथ साथ द्यूत कभी मन की निराशा का कारण भी बन जाता है बिल्कुल ठीक काम आ महीम नहीं और वैसे भी शास्त्रों को अनुसार एक स्थ्री केवल और केवल अपने पती के साथ ही जौसर खेल सकती है और किसी के साथ नहीं और यदि ऐसाना हुआ तो मैं सर्व परता हूँ इसका दिरोन खरूँगा ठीक कहा गुरुद्रोन ने जुए में लाब, हानी, जय, पराजय होती ही है और हानी का सबसे अधिक दुख स्थ्रियों को होता है जब ये मनोरंजन के कारण है तो किसी को दुख क्यों दिया जाए ठीक है महामहीम अब गंगा पुत्र ने नियम बनाए है स्विकार है स्विकार है दुर्योधन परंतु महामहीम ये ये चासर का खेल बहुत लंबा है और मेरे प्रियभीम को बहुत भूख लगती है और मुझे प्यास और यहां इतने अतिति गणभी उपस्तित है तो मेरा निवेदन है कि भले ही राजस्त्रिया सभा में नाए परंतु दासियों को यहां आने की और स्वामे की सेवा करने की अनुमती मिलने ही चाहिए ठीक दासियों पर यह नियम लागू नहीं होगा अज़ा निवेदन है सम्राठ मेरी योर से पास से मामा श्रीप है केंगे क्यों दुर्योधन वरा जैसे भैबित हो नहीं जाता अभी मैं तमराठ की विजय से भैबित नहीं परन तु क्या करूँ इस समय मेरे हाथ पासे फैकने के सक्षम नहीं है और यदि यदि मैं हार गया तो तो ब्राता युदेश्टर को लगेगा कि मैं उनके सम्मान में हार गया परन्तु क्या द्यूत में यह नियम है कि पासे को और चले अर्जुन क्या है यह नियम नहीं है यह खिलारी का अधिकार है जो दुर्योधन ने उपयोग किया जैसे युद्ध में नहीं होता लड़ते सैनिक हैं पर विजय पर अधिकार किसकी होती है राजा की और फिर दुर्योधन तो केवल निवेधन कर रहा है अर्जुन अब सम्राट की इच्छा कि वो अपने अनुछ दुर्योधन का निवेधन स्विकार करते हैं या नहीं स्विकार धन्य हो सम्राट धन्य हो सम्राट का मन इंदर प्रस्त जैसा ही विशाल है पैठिये पदारिये अब मेरा राज्ट्रियों से निवेधन है कि वो अन्तवपुर की ओर प्रस्थान करें कि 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 कर्वाष्म कि मुदू संवराट खेल प्रारम करें प्रतित होता है कि भागी भी चक्रवर्ति समराट के अधीन है प्रतित है इस बार दुर्योधन आगे निकल गया प्रतित है प्रतित है झाल झाल रुकियाए कर्ण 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 यह द्यूत एक छल है सम्राग्ची दिश्ट्र और गांधार राज व्यूत में आपका सब कुछ चीन लेना चाते हैं इस समें चोसर पर आपका पुत्र और मेरा मित्र नहीं गांधार नरेश शकुनी का भांजा दुर्योधन बैठा है मेत्र, रुक जाओ मेत्र अभी भी कुछ नहीं बिकड़ा हर कर्म के अपने भल होते हैं मेत्र हर क्रिया की प्रतिक्रिया होती है हम वही काटते हैं जो हमने बोया है और तुम कुछ ऐसा मत दो देना मित्र जिसका दुश्च परना हम बाविश्य को काटना पड़े सच्चा मित्र सरभो नहीं होता है जो हर मार्क पर आपके साथ चले बलकि सच्चा मित्र वो होता है जो आपको पूमार्क पर चलने से रोक है अदभुत अंगराज अदभुत अपने मित्र के विरोध में जाने को तुम मित्रता कहते हो मित्रता का प्रिक्ष विश्वास प्रेम और समर्पन की भूमी पर लगता है आपके वल चल करना जानते हैं गांधार राज और उस चल से अनेक शत्रूत पन करना जानते हैं और ऐस समय भी आप छल से बांडवों का सब को चीन लेना चाते हैं वह अंगराज वह अब अब में इसे क्या कहूं? महान मित्रता? या फिर सबसे बड़ा मित्या आरोप? ध्यान से देखो इस चौसर को अंगराज सम्राठ युदिष्टिव दुर्योधन से सब कुछ जीतने से केवल एक पक केवल एक पक दूर हैं तुम्हारा ये परम मित्र दुर्योधन अपना सब कुछ हारने के सीमा पर खड़ा है और तुम तुम मुझपर और दुर्योधन पर छलका रोप लगा रहे हो? ये इसने ये दाव ते पहले ये दाव खेल रहे हैं कवंदाल रहा है ये क्या कह रहे हो तुम इस भादी राजसभा में आकर किसी पर लांचन लगाना सही बात नहीं अंगराज यह सब के समक्ष खेल हो रहा है वोई चल नहीं हुआ है अब प्रलाव बन कीजिए और शांती से अपना स्थान ग्रहन कीजिए यहां मुझ पर सबसे बड़ा उत्तरदाई तुए मेरे दुर्योधन को इस फार से बचाना चाहिए सम्राट खेल प्रारम किया जै बदाई हो जैस बदाई हो आप विजय हुए अब पताईए अंगराज क्या ये ये छल है मेरी बात समझो मित्र मैं जानता हूँ क्या क्या होने भाला है मैं ये अज तक तुमसे कुछ नहीं मांगा बरम्तु आज मांग रहा हूँ झाल, करोगतो दो नियुकत है इस गेल को रोप दो तुम्हारा प्रतिशोद लिया जाएगा, मित्र मैन होतो तुम्हारा प्रतिशोद अर दूजिए बुमी में तुम्हारा ठीट्रीद्णी नहीं मैं वचन देता हूं, मित्र कि संसार की सारी संपत्ती विजाई करके तुमारे चन्नों में रखतूंगा अस इस खेल को रोग तो मेत्र